मतुरा से जिन उमीदवारों की नाम सामने आये हैं उनमें ड्रीम गर्ल हेमा मालनी को दोबारा टिकेट दिया गया है इस बार हेमा के सामने सपाबस्पा के गठबंदन से कुवर नरेंद सिहरालोध हैं वहीं कॉंग्रेस ने अब तक इस सीट पर अपना कोई उमीदवार घोशित नहीं किया है फिल्म दुनिया में चार दशोकों तक सफलताओं को बरकरा रखने के साथ राजनीती में भी काफी शोहरत पाई है 2014 लोकसभाचुनाओं में राश्टी लोगदल के उमीदवार एवं ततकालीन सांसत जयनत चोधरी को हराकर भाजपा से मतुरा की सांसत चुनी गई हेमा मालनी एक बाहर फिर से इसी सीट पर पार्टी द्वारा उमीदवार बनाए गई है राजनीती में हेमा की शुरुआत निस सो निन्यानू को ही हो गई थी लेकिन अधिकारिक रूप से उन्होंने 2004 में भारती जंता पार्टी से हाथ मिला लिया उन्होंने लोकसभा चुनाओं में भाजपा से विनोत खन्ना की उमीदवारी पर प्रचार किया था तबी से उनके राजनीती में आनकी बातों पर कयास लग रहे थे जिसकी पुष्टी उन्होंने 2004 में की 2019 लोकसभा चुनाओं में मत्रा में अटकले थी कि हेमा मालनी का टिकट काट कर प्रदेश के उर्जा मंतरी श्रीकांत शर्मा को मीदवार बनाया जाएगा लेकिन पार्टी ने हेमा मालनी पर एक बार फिर भरोसा जताया है मालनी सुपरस्टार है अभिनाई के शुराती दोर में ही उन्होंने दक्षिन भाशी फिल्मों में प्रयास किये जिसमें उन्हें फिल्म निर्माता ने ये कहकर मना कर दिया था कि हेमा में कोई स्टार अप अपने नाम किये हैं। безопас हेमा और धर्मेंदर की जोड़ी को बहुत सराः गया था। उस दौर में हेमा को शादी के लिए कई अभिनेताओं ने मनाया लेकिन बाजी तो धर्मेंदर ने ही मारी। हेमा और धर्मेंदर की प्रेम कहानी के कई किस्से हैं जो काफी चलचित रहे हैं। ऐसा ही एक किस्सा फिल्म शोले की शूटिंग के दौरान का है जब उन्होंने शूटिंग के बीच अकले समय बिताने का मन बनाया। इस बीच फिल्म के निर्देशक धर्मेंदर और हेमा मालनी को चैन्ने इस्थित उस होटल में ढूंड रहे थे जहां शोली की पूरी स्टार कास्ट ठहरी हुई थी। निर्देशक इन दोनों को ढूंडते हुए एक कन्मरे में पहुच गए यहां हेमा मालनी और धर्मेंदर एक चादर में लिप्टे हुए थे। यह देख निर्देशक ने मस्ती करते हुए इन दोनों की तस्वीर ले ली बाद में ये तस्वीर सब के सामने आ गई और काफी चर्चा में रही। इस तस्वीर के उजागर हो जाने के बाद हेमा मालनी और धर्मेंदर ने अपने रिष्टे को सार्वजनिक रूप दे दिया और फिर दोनों ने शादी कर ली।